अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो है कि क्लासरूम में हम बच्चों की लिटरेसी को सपोर्ट करने के लिए आ, किस किस्म की इंपॉर्टेंट चीज़ें हमारे नज़र में होनी चाहिए। उसमें है प्रिंसिपल नंबर टू जिसका नाम है अरेंजिंग। सो, क्या चीज़ें अरेंज की जा सकती हैं क्लास में और what does it exactly mean by that. पहले हम इसको ज़रा पढ़ लेते हैं कि ये क्या चीज़ें हैं। The children literacy learning influenced by organization of space, placement of literacy tools therein. जो भी हमारी क्लासरूम मौजूद है उसमें हमारे पास एक स्पेस है जिसके अंदर फर्नीचर भी आना है, किताबें भी आनी हैं, कुशन्स भी आने हैं और उसके अंदर मल्टीपल किस्म के खिलौने भी आने हैं, एक्वेरियम भी आना है और एक हमें स्पेस में वर, अब वर्किंग स्पेस के साथ साथ चलने फिरने का स्पेस चाहिए। इस स्पेस के अंदर आ, किस तरीके से आप चीज़ों को अरेंज करते हैं वो बच्चों की लिटरेसी स्किल्स को और उनके एप्टीट्यूड को डेफिनेटली इफ़ेक्ट करती हैं। कैसे इफ़ेक्ट करती हैं, हम एग्जाम्पल से इसको समझने की कोशिश करते हैं। बच्चों को बहुत सी रिसोर्सेज होती हैं जो घर में ऑलरेडी लिटरेसी रिसोर्सेज अवेलेबल होती हैं, जैसे कि हमने डिस्कस किया है कि बिल्स हो सकते हैं, हमारे पम्फलेट आते हैं, फ्लायर्स आते हैं, न्यूज़पेपर होता है, मैगजीन्स घर के अंदर मौजूद होते हैं। बच्चे ज़्यादातर लिटरेसी से रिलेटेड जगहों पे जाना तब पसंद करते हैं जब वहाँ उन्हें पता हो कि एग्जैक्टली उनकी पसंद की चीज़ें मौजूद हैं या उस प्ले एरिया या उस प्ले स्टेशन में एग्जैक्टली क्या चीज़ें मौजूद हैं जिसके साथ वो खेलेंगे, जिसको वो प्रिटेंड प्ले करेंगे, जिसमें वो एक लिटरेसी बिहेवियर को शो करेंगे। अगर बच्चे कंफ्यूज होंगे कि उनके मुख्तलिफ प्ले स्टेशन में क्या कुछ पड़ा है और वो उसकी थीम से या उसके कंटेंट एरिया से रिलेटेड नहीं है, तो बच्चे ऐसे प्ले एरिया में जाके कंफ्यूजन का शिकार रहेंगे और उनके लिटरेसी बिहेवियर में आपको वो कंफ्यूजन नज़र आएगी। सो अरेंजिंग के अंदर क्या चीज़ें मौजूद हैं? The number of students who willing to use the library corner during free choice period increased well when design library was added to our classroom. अगर आप वहाँ एक लाइब्रेरी बनाते हैं जो कि एक लिटरेसी इंपॉर्टेंट तरीन कॉर्नर है, आ, उस लाइब्रेरी का वेल डिज़ाइन होना बहुत ज़रूरी है, अट्रैक्टिव होना बहुत ज़रूरी है, कोजी होना बहुत ज़रूरी है कि बच्चे वहाँ जाएं, उन्हें अट्रैक्ट करें और उनको वहाँ बैठना पसंद हो। जितनी वो लाइब्रेरी कॉर्नर अच्छा बना होगा, बच्चों की प्रोबेबिलिटी हाई है कि वो जाएंगे, किताबें पढ़ेंगे, प्रिटेंड करेंगे या कुछ लिखेंगे या डिस्कशन करेंगे और वो लिटरेसी बिहेवियर इस किस्म का शो करेंगे। जितना बुरा होगा उतना बच्चों की विलिंगनेस उस एरिया को इस्तेमाल करने का या चूज़ करने का प्ले के लिए, अपने खेलों के लिए कम से कम होता चला जाएगा। सो, ये तो इम्पोर्टेंट फैक्टर हमें समझ आ गया।
अगली स्ट्रेटजी हमारे पास आती है प्ले इटसेल्फ, कि हम प्ले को कैसे इंगेज करते हैं लिटरेसी एरियाज़ में और लिटरेसी डेवलपमेंट के अंदर। जो हमारा सिंबॉलिक प्ले है प्री स्कूल का, उसके अंदर बच्चे करते ये हैं कि ऑब्जेक्ट्स को लेते हैं और उनको प्रिटेंड करके ऐसे खेलते हैं जैसे उन ऑब्जेक्ट्स को वो प्रॉपरली इस्तेमाल कर रहे हैं, लिटरल वेज की तरह। मिसाल के तौर पे बच्चों को हम देते हैं कि जनाब ये किचन का एरिया है, वहाँ कुक बुक्स पड़ी हुई हैं, कुक कार्ड्स पड़े हुए हैं, तो बच्चे क्या करते हैं, किताब खोलते हैं, एक दूसरे को बताते हैं या ऐसे बन जाते हैं जैसे कि वो टीवी शो पे आ रहे हैं और खाना पकाते हैं और आपको रेसिपी कार्ड से प्रिटेंड करते हैं कि वो रेसिपी पढ़ के सुना रहे हैं, अब ये चीज़ डालनी है, अब ये चीज़ डालनी है, रेसिपी में ये लिखा है, इसको ऐसे करना है, इसको ऐसे करना है। तो this is a pretend play. इसके अंदर they are using the tools जो कि उस किचन के एरिया में या प्ले एरिया में मौजूद होंगे। ओरल लैंग्वेज बच्चों में डेवलप करती है, डेफिनेटली हेल्प करती है उनकी रीडिंग और राइटिंग स्किल्स के लिए भी, जब वो आपस में खेल रहे होते हैं, एक दूसरे से बातें कर रहे होते हैं। प्री स्कूलर्स की फ्रीक्वेंसी, उनकी ड्यूरेशन और उनकी कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ लिटरेट बिहेवियर बढ़ जाता है जब आपके प्ले एरिया में ऐसी चीज़ें मौजूद होती हैं जो बहुत ही इंटरेस्टिंग हो, वैरायटी की हो और उनके एज के अप्रोप्रिएट हों और ज़बरदस्त किस्म के वहाँ लिटरेसी टूल मौजूद हों। अगर आपने एक किचन एरिया बनाया हुआ है और वो एक प्ले स्टेशन है और उसके अंदर प्रॉपर टूल्स अवेलेबल नहीं हैं और लिटरेसी प्रॉम्प्ट्स अवेलेबल नहीं हैं, तो बच्चे ज़ाहिर है उसे इस्तेमाल भी नहीं कर पाएंगे और वो बिहेवियर भी शो नहीं कर पाएंगे। प्ले स्पेस के अंदर हमारे पास जो इम्पोर्टेंट चीज़ें आ जाती हैं कि कौन से प्ले स्पेस है जहाँ बच्चे मैक्सिमम किस्म की लर्निंग करते हैं, उनकी वोकेबलरी बढ़ती है, आ, वो उस एरिया के जॉर्गन्स को समझ पाते हैं और वो एक्शंस भी कर पाते हैं आ, और बता पाते हैं कि ये प्ले एरिया क्या है। उसके अंदर हमारे पास आ जाता है किचन है, वर्क प्लेस है, पोस्ट ऑफिस है, प्रिंट शॉप है, लाइब्रेरी है, और राइटिंग, एडिटिंग, पब्लिशिंग एरियाज़ आ जाते हैं जहाँ बच्चे प्रिटेंड प्ले कर सकते हैं। आ, जब हमारे पास प्ले का स्पेस होता है, जो बच्चों के लिए हम खेलने का स्पेस बनाते हैं, उसको हमें ये सामने रखते हुए, इंपॉर्टेंट चीज़ों को सामने रखते हुए डिज़ाइन करना चाहिए कि वहाँ पे आप तमाम बच्चों को लेके बैठ सकें या छोटे छोटे ग्रुप्स में भी बैठ सकें, यानी वो फ्लेक्सिबल स्पेस हो, ऐसा फर्नीचर हो जिसको हम फ्लेक्सिबल तरीके से इस्तेमाल कर सकें, कारपेट बिछा सकें ताकि हम एक सर्कल टाइम कर सकें ऑल टुगेदर, या हम स्मॉल ग्रुप डिस्कशंस कर सकें। आ, बच्चों की जो रिटन लैंग्वेज के प्रोडक्ट हैं उसको स्पेस में डिस्प्ले होना बहुत ज़रूरी है। जो कुछ वो लेटर्स लिख रहे हैं या ड्रॉ कर रहे हैं या बना रहे हैं या मदर डे पे कार्ड बना रहे हैं, अब वो कहाँ डिस्प्ले हो सकते हैं? डेफिनेटली वो विंडोज़ पे भी होंगे, दीवारों पे भी होंगे, दरवाज़ों पे भी होंगे, सीलिंग पे भी हो सकते हैं। तो इन तमाम एरियाज़ को क्रिएटिविटी के साथ सोचें कि डिस्प्ले एरिया है बच्चों के काम के। आ, बच्चों के जो इंफॉर्मेशन स्पेस है, जो उनकी स्टडी का है, जो वहाँ पे वो बैठ के काम करना चाहते हैं उसको भी क्लियर कट होना चाहिए, उसको भी सामने नज़र आना चाहिए ताकि बच्चे वहाँ बैठें, वहाँ काम कर सकें और वो उनकी एक्सेस में हो और सबसे इम्पॉर्टेंट टीचर की एक्सेस में हो और टीचर को ये तमाम एरियाज़ क्लियरली नज़र आने चाहिए कि कौन से ग्रुप कहाँ बैठे हैं, कौन से बच्चे क्या काम कर रहे हैं।